नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हर इंसान यही चाहता है कि लक्ष्मी की उसके ऊपर अपार कृपा रहे, आर्थिक तंगी का उसको कभी भी सामना ना करना पड़े, जो भी वह पैसा कमाता है उसे वह संचय कर सके और उसके बुरे वक्त में वह काम भी आ सके। यानी कि हर कोई यही चाहता है कि उसके पास अधिक से अधिक धन हो। हर इंसान धन कमाता तो है, लेकिन लक्ष्मी बहुत ही चंचल होती है, वह उसके पास ठहरती नहीं है दोस्तों। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग जानकारी देने जा रही हूँ दोस्तों कि आप अपने राशि के अनुसार किस दिशा में आप धन का संचय करें, अर्थात आपकी जो अलमारी आप रखते हैं, जहां पर भी आप धन संचय करते हैं, आपका जो भी ऑफिस है वहां पर यदि आप गल्ला रखते हैं या फिर आप छोटी सी तिजोरी रखते हैं, तो आप अपनी राशि अनुसार किस दिशा में उस तिजोरी को रखें, जहां पर भी आप धन संचय करते हैं उसकी क्या दिशा होनी चाहिए ताकि आपके ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा बना रहे, आपके व्यापार में बरकत बनी रहे और आप जो भी धन कमाए वह आपके उसमें बरकत अवश्य हो। दोस्तों, पैसा कमाना जितना जरूरी है उससे कहीं ज्यादा उसे संभाल कर रखना बहुत जरूरी है दोस्तों। जी हाँ, हम अगर आप पैसे रखने का सही ढंग जानते हैं तो आपके घर में बरकत अवश्य रहेगी दोस्तों। ज्यादा पैसा कमाते हैं लेकिन उसे सही ढंग से रखने में असमर्थ होते हैं दोस्तों। ज्योतिष के मुताबिक पैसों को सही स्थान पर रखना बहुत अधिक जरूरी है। इससे न सिर्फ आपकी आमदनी बढ़ती है बल्कि आपके घर में पैसे टिकने भी लगते हैं दोस्तों। तो ज्योतिष के अनुसार हम कौन सी दिशा में राशि अनुसार धन संचय करें ताकि आपके ऊपर असीम कृपा माता लक्ष्मी की बनी रहे, जो भी आप पैसा कमाएं वह उसमें आपको बरकत महसूस हो दोस्तों। तो चलिए आइए जानते हैं दोस्तों, राशि अनुसार आप किस दिशा में धन का संचय करें दोस्तों। यदि आप मेष राशि के जातक हैं तो आपको हमेशा पश्चिम दिशा में धन रखना चाहिए, अर्थात वेस्ट डायरेक्शन में आपको धन रखना चाहिए। ध्यान रहे कि आप जहां भी धन रख रहे हैं वहां एक लोहे का छल्ला अवश्य रहे, इससे आपके घर में बरकत बनी रहेगी दोस्तों। और इसके अलावा यदि आप मेष राशि के जातक हैं और घर में यदि आप बरकत करना चाहते हैं, अर्थात आप चाहते हैं कि आपके घर में बरकत बनी रहे, तो आप शाम के समय लेन देन करेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। इससे घर की नकारात्मक शक्तियां दूर होती है दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ वृषभ राशि वाले जातकों की। यदि आप वृषभ राशि वाले जातक हैं तो आप धन संचय पूर्व दिशा की तरफ आपको करना चाहिए, अर्थात आपकी जो तिजोरी है जहां पर भी आप धन रखते हैं, धन संचय करते हैं, उसकी दिशा पूर्व दिशा होनी चाहिए दोस्तों।
और उसके पास यदि आप चांदी या फिर सोने की चीज यदि रखेंगे लाल कपड़े में बांधकर तो उससे बहुत ही अधिक शुभदायक परिणाम आपको जीवन में प्राप्त होंगे दोस्तों। और शाम के समय आप लेन देन से बचना चाहिए, सुबह के समय ही आप लेन देन करें। यदि आप व्यापारी है, आपकी बहुत अधिक लेनदारी होती है तो सुबह के समय या फिर दोपहर के समय यदि आप लेनदारी करेंगे तो आप अपने जीवन में बहुत अधिक बरकत महसूस करेंगे दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ मिथुन राशि वाले जातकों की। यदि आप मिथुन राशि वाले जातक हैं तो आपको उत्तर दिशा की तरफ धन रखना चाहिए, अर्थात आपको नॉर्थ डायरेक्शन में धन रखना चाहिए। इससे घर में बरकत बनी रहेगी, आपके व्यापार में भी बरकत बनी रहेगी। और जहां पर यदि आप धन रखते हैं वहां पर यदि आप तांबे से बनी हुई कोई भी चीज रखेंगे लाल कपड़े में बांध कर तो उससे बहुत अधिक आपको लाभ की प्राप्ति होगी। तांबे से बनी हुई कोई भी चीज आप रख सकते हैं, जैसे तांबे का सिक्का भी हो सकता है या फिर छोटी सी माता लक्ष्मी की मूर्ति भी हो सकती है या फिर तांबे से कोई भी बनी हुई चीज वह हो सकती है दोस्तों। और मंगलवार के दिन यदि आप लेनदारी से बचेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ कर्क राशि वाले जातकों के बारे में। कर्क राशि वाले जातकों को धन रखने के लिए पूर्व और दक्षिण की दिशा का चयन करना चाहिए दोस्तों। और जहां पर भी आप धन रखते हैं वहां पर चांदी से बनी हुई कोई भी वस्तु रखेंगे लाल कपड़े में बांधकर तो आपके घर में और व्यापार में बरकत बनी रहेगी दोस्तों। आपके भंडार कभी भी खाली नहीं रहेंगे दोस्तों। और तिजोरों को कभी भी आप खाली ना होने दो, यानी कि शगुन के रूप में आप कुछ ना कुछ धन उसमें अवश्य रखें दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ सिंह राशि वाले जातकों के बारे में। यदि आप सिंह राशि के जातक हैं तो आपको पूर्व दिशा की तरफ धन रखना चाहिए दोस्तों। साथ ही कोई कांसे की वस्तु को यदि आप लाल कपड़े में बांध कर रखेंगे तो धन में बरकत आपके बनी रहेगी, घर में बरकत आपके बनी रहेगी दोस्तों, और घर में आपके पैसा टिका रहेगा। और शाम के समय आप लेनदारी से बचेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ कन्या राशि वाले जातकों के लिए। यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो आपको दक्षिण पश्चिम दिशा में धन रखना चाहिए दोस्तों। और दोपहर के समय आप लेनदारी से बचेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। और जहां पर भी आप धन संचय करते हैं वहां पर चांदी से बनी हुई कोई भी वस्तु यदि आप उसके पास रखेंगे तो आपके लिए बरकत का वह कार्य करेगी दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ तुला राशि वाले जातकों के बारे में। यदि आप तुला राशि के जातक हैं तो आपको दक्षिण दिशा में धन संचय करना चाहिए दोस्तों। और लाल कपड़े में यदि आप तांबे की कोई भी वस्तु बांध कर रखेंगे तो आपके जीवन के लिए वह बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। और जहां पर भी आप धन संचय करते हैं, अर्थात आपकी जहां पर भी तिजोरी है वहां पर उचित प्रकाश की व्यवस्था हो। ये सभी जातकों के लिए मैं बता रही हूँ, क्योंकि जहां पर।
अब मैं बात करती हूँ वृश्चिक राशि वाले जातकों के बारे में। यदि आप वृश्चिक राशि के जातक हैं तो आपको धन संचय दक्षिण दिशा की तरफ करना चाहिए। यह आपके लिए शुभकारी दिशा मानी जाती है। यदि इस दिशा में आप धन रखेंगे तो आपके घर व व्यापार में बरकत बनी रहेगी। और जहाँ पर भी आप धन संचय करते हैं वहां पर चांदी और सोने से बनी कोई भी वस्तु यदि आप लाल कपड़े में बांध कर रखेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों। अब आपका बहुत बड़ा कंफ्यूजन ये होगा कि हम किसकी राशि फॉलो करें, अर्थात हमारे घर में पाँच छः यदि मेंबर है तो कौन सी राशि के अनुसार हम दिशा चूज करें। तो घर के जो भी मुखिया होता है उसकी राशि के अनुसार आप ये दिशा चूज करें। मुखिया का मतलब होता है जिसकी इनकम से घर चलता है। अर्थात अब मैं बात करती हूँ धनु राशि वाले जातकों के बारे में। धनु राशि के यदि आप जातक हैं तो आपको दक्षिण पूर्व दिशा की तरफ धन रखना चाहिए दोस्तों। और सफेद कपड़े में चांदी की कोई भी वस्तु यदि आप लपेट कर रखेंगे तो घर में और व्यापार में आपके बरकत बनी रहेगी, कभी भी आपको धन की कमी की महसूस नहीं होगी दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ मकर राशि वाले जातकों के बारे में। यदि आप मकर राशि के जातक हैं तो आपको धन अर्जित करना है बहुत अधिक जीवन में और आप चाहते हैं कि आपके व्यापार और घर में बरकत बनी रहे तो आप उत्तर दिशा में धन संचय करें दोस्तों। और जहां पर भी आप धन संचय करते हैं वहां पर एक कुबेर की यदि आप प्रतिमा रखेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। और सोने और चांदी से निर्मित कोई भी वस्तु रखेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ कुंभ राशि वाले जातकों के बारे में। यदि आप कुंभ राशि के जातक हैं तो आपको पूर्व दिशा की तरफ आपको धन संचय करना चाहिए दोस्तों। ये दिशा आपके लिए बहुत ही फलदायक महसूस होती है दोस्तों। इसके अलावा आप पीले कपड़े में सोने या फिर पीतल की कोई भी वस्तु बांध कर रखेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों। और सुबह के समय आप लेनदारी से बचेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ मीन राशि वाले जातकों के बारे में। यदि आप मीन राशि के जातक हैं तो आपको पश्चिम दिशा में धन रखना चाहिए, जिससे आपके घर और व्यापार में बरकत बनी रहेगी, माता लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा बनी रहेगी दोस्तों। और सोने और चांदी से निर्मित यदि कोई भी वस्तु आप लाल कपड़े में बांध कर रखेंगे तिजोरी में तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। ये एक छोटी सी जानकारी मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है कि किस दिशा में आप राशि अनुसार अपना धन संचय करें दोस्तों। इसके अलावा बहुत छोटी-छोटी चीजें होती हैं, उसका भी यदि हम ध्यान रखेंगे तो माता लक्ष्मी के आपके ऊपर कृपा बनी रहेगी। जैसे कि कभी भी अलमारी को झूठे हाथों से जूते पहनकर आपको नहीं खोलना चाहिए, इस चीज का आप विशेष ध्यान रखें।
उचित प्रकाश की व्यवस्था उस स्थान पर होनी चाहिए जहाँ पर भी आप तिजोरी अपनी रखते हैं दोस्तों। और माता लक्ष्मी की अपार कृपा बना रहे तो आप जब सुबह और शाम दिया बत्ती करते हैं घर की, तो उस समय आप तिजोरी की भी यदि आप अगरबत्ती, धूप अगरबत्ती आप दिखाएंगे, एक छोटा सा दीपक आप बहुत कम लो का यदि जलाएंगे तो आपके जीवन में लक्ष्मी की अपार कृपा बनी रहेगी दोस्तों। और जहां पर भी आप धन संचय करते हैं वहां पर लेनदारी के कोई भी पेपर आप ना रखें। अर्थात आपने कोई कर्ज ले रखा है, कोई लोन ले रखा है या फिर आप किसी से पैसे मांगते हैं, इस तरह के कोई भी कागजात यदि आप तिजोरी में ना रखें तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। जब भी लक्ष्मी हमारे घर पर आती है, अर्थात जब भी आपके पास इनकम होती है, तो आप बहुत ही आदर और सत्कार के साथ लक्ष्मी का नमन करते हुए उसे तिजोरी में रखेंगे तो आपके जीवन के लिए वह बरकत का कार्य करेगी दोस्तों। अन्यथा लक्ष्मी तो चंचल होती है, कभी इस हाथ तो कभी उस हाथ, आपके घर में बरकत नहीं रहेगी यदि आप इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान नहीं रखेंगे। ये बहुत ही सिंपल चीजें हैं, बस एक दिशा का ध्यान रखना है और छोटी छोटी बातों का यदि आप ध्यान रखेंगे तो माता लक्ष्मी की आपके ऊपर अपार कृपा बनी रहेगी दोस्तों। कभी भी आपको आर्थिक तंगियों का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और कमेंट्स के द्वारा प्लीज मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो किस तरीके का लगा, ताकि आपके कोई भी सुझाव हो तो उसको इंक्लूड करते हुए मैं आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर वीडियो ला सकूं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.